हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो आगे बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज भैया ब्लॉकचेन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस जिसका नाम है Mining, उसके बारे में समझने वाले, जानने वाले से बहुत सारे दिमाग में सवाल होंगे, यार ये Mining क्या होता है, सही बात है कि नहीं, Mining कैसे होता है, और Mining एक बार हो गया तो उसके बाद क्या होता है, ये सारी चीज़ें, ये सारे सवालों के जवाब बड़े ही आसान तरीके से मैं इन वीडियोस के थ्रू जो है आप तक पहुंचाने वाला हूं, डिलीवर करने वाला हूं। देखिए आपका एज यूजुअल कम से कम समय लूंगा, अपने दोस्त से ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट डिलीवर करने की कोशिश मेरी यहाँ पे इस वीडियो में बनी रहने वाली है। तो भैया जिस प्रोसेस की बात होने वाली है उसका नाम है Mining. ओके, अब यहाँ पे फ्रॉम ब्लॉकचेन पर्सपेक्टिव इस चीज को समझने की कोशिश करते हैं, because इस शब्द के अलग-अलग फील्ड में अलग-अलग मतलब जो है निकल सकते हैं, ये अपने को पता है। लेकिन with respect to blockchain, from the point of view of blockchain अगर देखा जाए तो भैया इस पर्टिकुलर टर्म का मीनिंग क्या निकलता है, अगर ये जानना है तो कुछ ऐसी चीजों का सहारा लेना पड़ेगा जो हमें पहले से पता है, जिनके बारे में पहले से हमें थोड़ा बहुत आइडिया है, और वो है टर्म नाउन्स। नाउन्स के बारे में मैंने आपको बताया हुआ है। ओके, जब हम लोग पढ़ रहे थे कि भैया आखिर ब्लॉक के अंदर क्या होता है, ब्लॉकचेन में जो ब्लॉक होता है उसके अंदर क्या होता है, तो उसके अंदर भैया एक फील्ड होती है नाउन्स नाम की। तो दोस्तों उस वीडियो में तो खाली टीजर दिखाया था यार, अभी अपने को मिलके पूरी फिल्म देखनी है, ठीक है। अब यार देखो फिल्म का हीरो जो है वो ये है नाउन्स, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नंबर। जैसे कि मैंने बताया था it's a very important field जिसको हम लोग थोड़ा चेंज कर सकते हैं, बराबर है कि नहीं। इस ब्लॉक की एक ऐसी फील्ड जिसे अपन चेंज कर सकते हैं to get a particular targeted hash value. Simple है, क्योंकि यहाँ पे देखो यार बहुत सारे फील्ड्स थी अलग-अलग, ब्लॉक नंबर था, डेटा था, प्री हैश वैल्यू थी, उनको अपने को चेंज नहीं करना है, कोई उसमें छेड़छाड़ नहीं करनी है। ओके, जो भी करना है वो इस नंबर के साथ करना है। तो ये अपना मेन हीरो है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि यार देखो ये अपने को पता है, वैसे ये मैं बता चुका हूँ पिछले वीडियो में कि अगर ये एक ब्लॉक है, हम्म, तो इसका एक अपना एक यूनिक आईडी, एक हैश वैल्यू होती है। जैसे कि मैं एक पर्सन हूं तो मेरा ये एक यूनिक आइडेंटिटी है, फिंगरप्रिंट। तो उसी तरीके से अगर ये एक ब्लॉक है तो इसका फिंगरप्रिंट क्या है, एक हैश वैल्यू, जो कि 64 कैरेक्टर लॉन्ग होता है, ओके, और हेक्साडेसिमल से भरा हुआ होता है, ठीक है। यहां तक बात अपन ने की थी, समझ में आती है। अब मैं क्या करता हूं, यहां पे कंसिडर करता हूं, मान लीजिए ये जो है भाई साहब, ये पूरा का पूरा आप कह सकते हो कि it is like a universe है ये, मतलब जितनी भी possible hash value for this respective purpose of blockchain exist कर सकती हैं, वो सारी की सारी हैश वैल्यूज इस यूनिवर्स के अंदर है। ओके, सारी की सारी, ऑलमोस्ट एवरी एवरी, ओके, जितनी भी पॉसिबल यूनिवर्स से मेरा मतलब क्या है, all possible hash values reside in this particular area. हम्म, तो अब यहां पे अगर आप देखोगे एक्सट्रीम एंड्स, एक्सट्रीम एंड्स की तरफ अगर आप देखोगे या बात करोगे तो क्या हो सकते हैं, एक्सट्रीम एंड मतलब बहुत ही छोटी सी जो एक हैश वैल्यू हो सकती है, वो क्या हो सकती है, it will be nothing but all zeros.
ऑल जीरोस, सही बात है ना, ऑल जीरोस। ओके, 64 कैरेक्टर का आपका जो है एक तरीके से हैश वैल्यू, तो उसमें सब जीरोस है। हम्म, हेक्साडेसिमल में देखो यार वो क्या होता है, जीरो से नाइन और ए से एफ, बराबर है। ये 16 यहाँ पे आपको कैरेक्टर्स देखने को मिल जाएंगे, मतलब ये आपके डिजिट्स होते हैं, ये अल्फाबेट होते हैं, सही बात है। तो अगर छोटा वाला पकड़ना है तो सबके सब जीरो मार दो, ये सबसे छोटी हैश वैल्यू पॉसिबल हो सकती है। सो ये एक एक्सट्रीम एंड है। दूसरा एक्सट्रीम एंड क्या होता है, हाई एंड, बराबर है। हाई एंड मतलब जहां पे सारे के सारे, सारे के सारे, सारे के सारे जितने भी भैया आपके हैश वैल्यू के अंदर आंकड़े हैं वो सब एफ है, ऑल एफ, ऑल एफ। तो यहाँ पे क्या हो गया, एक छोटा नंबर हो गया और एक बड़ा नंबर हो गया, मतलब यहाँ पे एक एक्सट्रीम केसेस हमारे बन गए हैं कि भाई इसके ऊपर नहीं जा सकता, सही बात है, इसके ऊपर नहीं जा सकता और इसके नीचे नहीं आ सकता, ना ऊपर जा सकता ना नीचे आ सकता। तो यहाँ पे ये हमारा जो है एरिया, इसके अंदर बहुत सारी हैश वैल्यू जो है भरी हुई है, जो इसके बीच में आपको देखने को मिल जाएगी। अब होता क्या है, अब यहाँ पे ट्विस्ट आता है, यहाँ होता क्या है कि ब्लॉकचेन में हम लोग क्या करते हैं ना, एक पर्टिकुलरली एक टारगेट जोन पकड़ लेते हैं, टारगेट जोन पकड़ लेते हैं। मतलब क्या कि जैसे फॉर एग्जांपल मैंने पकड़ लिया कुछ इस तरीके से, ये मेरा टारगेट जोन है। मतलब क्या कि ये वाला जो एरिया है पर्टिकुलरली, ये, ये जो पोर्शन आप देख रहे हो, हम्म, इसके अंदर अगर कोई पर्टिकुलर हैश वैल्यू है तो ही वो एक्सेप्ट की जाएगी, नहीं तो नहीं, तो ही वो एक्सेप्ट की जाएगी, किसी एक ब्लॉक को असाइन की जाएगी, वो ब्लॉक क्रिएट होके आपके ब्लॉकचेन में जुड़ेगा, नहीं तो नहीं होगा। मान लीजिए फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल अगर मैं नाउन्स का आंकड़ा जो रखता हूं वो लेट से 20 रखता हूं, कुछ भी रख सकते हैं ना, वी कैन कीप एनीथिंग। तो मैंने चलो 20 पकड़ लिया, 20 रख लिया। अब 20 मैंने लिया नाउन्स, तो उस वजह से मेरी जो इस पर्टिकुलर ब्लॉक की हैश वैल्यू है वो कुछ तो आएगी, some hash value it will come. Okay, let's say वो हैश वैल्यू जो है वो इस पर्टिकुलर एरिया में आ गई, यहाँ पे आ गई मेरी hash value, let's say, because ये पूरा यूनिवर्स ही है ना आपका हैश वैल्यू का, तो वो हैश वैल्यू मेरी यहाँ पे आ गई। तो क्या वो अप्रूव होगी या रिजेक्ट होगी? यानी मेरा कहने का मतलब है कि ये हैश वैल्यू इस ब्लॉक को असाइन करके ये ब्लॉक आपका ब्लॉकचेन में जुड़े, जुड़ेगा या नहीं जुड़ेगा? ऑब्वियस सी बात है, आंसर है नहीं। क्यों? बिकॉज आपका टारगेट जोन ये है, आपका टारगेट जोन ये है, इस पे आपको फोकस करना है, आपको अपनी हैश वैल्यू यहाँ पे लानी है। तो यहाँ पे ये काम जो है माइनर्स परफॉर्म करते हैं, जो ये काम परफॉर्म करने वाले लोग होते हैं उनको अपन क्या बोलते हैं, माइनर बोलते हैं, ठीक है। बिकॉज ये प्रोसेस है Mining की, this is nothing but a Mining process, जहां पे हम लोग क्या कर रहे हैं ना यार, एक टारगेट जोन में एक हैश वैल्यू जनरेट करने की कोशिश कर रहे हैं और वो एक अपने ब्लॉक को असाइन करके उसको ब्लॉकचेन में ऐड करना, ये पूरा प्रक्रिया यहाँ पे हम लोग करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। और ये जो वो करता है वो है भैया माइनर। तो दोस्तों अभी मैंने माइनर्स का जिक्र कर दिया है, मैंने अभी माइनर्स का जिक्र कर दिया है तो इनके बारे में थोड़ी बात करते हैं, ठीक है। अब बेसिकली ये जो माइनर्स होते हैं ना, इनका काम क्या होता है कि भैया बहुत ज़्यादा ट्रायल एंड एरर मारते हैं लोग, बराबर है। ट्राई करते हैं कि कोई हैश वैल्यू जो है वो आपके इस टारगेट जोन में आ जाए, अगर आ गई तो वेल एंड गुड, वो ब्लॉक आपका क्रिएट हो जाएगा और उसका क्रेडिट आपको मिलेगा, रिवॉर्ड आपको मिलेगा। नहीं हुआ तो ट्राई करते जाओ, बराबर है। अगर मान लीजिए माइनर ने ट्राई किया, उसको यहाँ पे इस पर्टिकुलर लोकेशन पे हैश वैल्यू मिला, मतलब एरर, मतलब चलेगा नहीं क्योंकि रिजेक्ट हो गया, फिर से ट्राई मारो, फिर ट्राई करो, तो ये प्रोसेस जो है वो कंटिन्यूसली चलती रहती है। और इसके लिए यहाँ पे जो माइनर्स को जो सिस्टम चाहिए होता है या जो उनके पास सिस्टम होता है उसमें हाई कंप्यूटेशन सपोर्ट होना चाहिए, बहुत हाई कंप्यूटेशन सपोर्ट जो है वहाँ पे प्रोवाइडेड होना चाहिए। और साथ ही साथ एक और बड़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट जो है मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये है कि भैया ये जो माइनर्स होते हैं ना, इनको घना लंबा इलेक्ट्रिसिटी का बिल आता है, घना लंबा इलेक्ट्रिसिटी का बिल आता है, बिकॉज ये जो पूरी प्रोसेस है माइनिंग परफॉर्म करने की, इसमें बहुत ज़्यादा पावर कंजम्पशन जो है वो होता है फॉर द माइनर्स, बराबर। तो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी बिल आता है। अब बेसिकली ये बताने में जितना सिंपल काम लग रहा है उतना एक्चुअली माइनर्स का काम सिंपल नहीं होता, बिकॉज यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंप्यूटेशंस जो है वो कैरी आउट किए जाते हैं to reach out to a particular hash value जो कि आपके इस एक्सेप्टेबल एरिया में या टारगेट जोन में गिरती हो, ठीक है। जैसे कि अभी मान लीजिए यार कोई एक माइनर है, ओके, उसने बहुत ज़्यादा ट्राई मारे, लेट से उसने 2022 ये नाउन्स ले लिया, मतलब वो कर क्या रहा है, व्हाट इज द प्रोसेस कि वो बाकी सारी चीज़ें कांस्टेंट रहेंगी, ये जो नाउन्स है वो बदलता रहेगा, ये नाउन्स जो है बदलता रहेगा और नाउन्स बदलेगा जिस वजह से आपका हैश वैल्यू बदलेगा। और जैसे ही हैश वैल्यू बदलता है, मान लीजिए अभी आपका हैश वैल्यू आ गया इधर, मान लीजिए जस्ट लेट से हैश वैल्यू आपका इधर आ गया, भैया उस माइनर की तो चांदी ही चांदी है, ओके, या सोना ही सोना है, या फिर रिवॉर्ड ही रिवॉर्ड है, जो भी कहना है कह लो। तो ये आपका भैया आ गया हैश वैल्यू इधर, ओके, मतलब उसको बड़ी दिक्कतों के बाद, बड़ी मेहनत के बाद, बड़ी शिद्दत की मेहनत के बाद उसको यहाँ पे भैया मिल गया है एक पॉइंट। एक और बहुत ही मज़ेदार बात मैं अभी आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, उसके लिए मैं क्या करता हूँ भाई, सबसे पहले ना ये वाला जो फिगर है इसको मिटा देता हूँ, ठीक है, इसको भी मिटा दो भाई, अबे मिट जा, ये ना मिटने वाला, हाँ मिट गया मिट गया मिट गया, चलो ठीक है। अब मैं क्या बताता हूँ, यहाँ पे जो नाउन्स का फिगर है, हम्म, ये कुछ प्रिडिक्टेबल नहीं है, ये मैं बता रहा हूँ, ये टोटली अनप्रिडिक्टेबल है और यही इस खेल का मज़ा है, यही इस खेल का मज़ा है। और यही बात जो है माइनर्स को बहुत चैलेंजिंग लगती है या चैलेंज प्रदान करती है उनको यही बात कि ये बड़ा ही अनप्रिडिक्टेबल सा जो चीज़ है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं मान लो यार फिफ्टीन ये नंबर से शुरू करता हूँ, लेट्स से फिफ्टीन इस नंबर के साथ शुरू करता हूँ और यहाँ पे जो है, यहाँ पे इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो है मुझे मेरी हैश वैल्यू मिली, ओके, लेट्स से मैं इस 15 का 16 कर देता हूँ, लेट्स से 15 का 16 कर देता हूँ, हम्म, तो ऐसा नहीं होगा कि यार ये वैल्यू यहाँ पे जा रही है, ऐसा नहीं होगा, ये नहीं होने वाली सिचुएशन मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसा होता नहीं है। मतलब इस तरीके से वो प्रिडिक्टेबल नहीं है, नहीं तो फिर काम बड़ा ही आसान हो जाता है। देखो 16 पे मान लो ऐसा हो गया, नीचे आ गया, फिर यहाँ पे 18 पे थोड़ा और नीचे आ गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कंसिडर करो 18 नहीं है, इसको इसको रहने दो, 18 को रहने दो, यहाँ पे मान लो 22 आ गया, तो ये थोड़ा सा और नज़दीक आ गया, बॉर्डर के नज़दीक आ गया। अब ये 22 नहीं है, अब ये मान लो 23 हो गया और ये आ गया इस पर्टिकुलर रेंज में, मतलब आपके जोन में आ गया, और जोन में आ गया मतलब सिलेक्ट हो गया, अप्रूव हो गया, मतलब आपका काम हो गया। ऐसा नहीं होता, इतना आसान नहीं है, इतना आसान नहीं, इतना प्रिडिक्टेबल ये चीज़ नहीं होती। मैं आपको बताता हूं कि जब हमने पहले 15 रखा था, चलो ठीक है 15 पे इधर हो सकता है, 16 पे पता है, 16 पे वो यहाँ पे हो सकता है, पॉसिबल है, ओके। 17 पे कहीं और हो सकता है, 18 पे कहीं और, बात समझ रहे हो। और यहाँ पे मान लो ये जो वैल्यू आपको मिली है ये 2202 नॉन्स की वैल्यू मिली है, बराबर। जब आपने 2202 रखा था तब यहाँ पे आया। सो मतलब कोई भी आंकड़ा कभी भी अनप्रिडिक्टेबली आपकी हैश वैल्यू जो है वो जनरेट यहाँ पे कर रहा है। तो दोस्तों मैं ये आशा करता हूं कि इस वीडियो के जरिए आपको ये Mining जो प्रोसेस है in the field of blockchain इसके बारे में समझ में आ गया होगा, ओके। बहुत सारे जो सवाल इससे रिलेटेड है उनके जवाब आपको मिल गए होंगे। फिर भी अगर कुछ सवाल आपके दिमाग में बचे होंगे तो वो आप जरूर कमेंट सेक्शन में पूछिए इस वीडियो के, मैं जरूर उनका जवाब देने की अपनी पूरी कोशिश करूंगा।